Hello students, I Dipendra welcome you all to Magnet Brains. Cengage Mathematics, जिसके थ्रू आपकी IIT-JEE Mains और jee advanced की हम तैयारी आपको करवा रहे हैं। ये एक कॉम्प्रहेंसिव तैयारी है आपकी, क्योंकि ये बुक इस तरीके से डिज़ाइन की गई है। cengage mathematics का पाँच बुक्स का एक कलेक्शन है, जिसमें आपके coordinate geometry, calculus, vectors in three D, algebra और ट्रिग्नोमेट्री, इसके थ्रू आपके इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के मैथमेटिक्स का पूरा सिलेबस कवर करते हुए आपको ना सिर्फ IIT-JEE Mains बल्कि jee advanced की एक बहुत ही मेटिकुलस, अच्छी, डिटेल्ड, कॉम्प्रहेंसिव, थरो तैयारी ये बुक्स करवाती हैं। इसी पैकेज को हम कर रहे हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्जेस लेने को नहीं, मतलब कोई कोई hidden cost, subscription based model ऐसा कुछ भी नहीं है। एक्चुअली हम 100% free of cost quality online education देते हैं किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। आप हमारे ये जो नोट्स हैं, पीडीएफ्स हैं, ई बुक्स हैं, इनके लिए भी टीम से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। तो बिना किसी डिले के अब हमारा लेक्चर शुरू करेंगे। हम coordinate geometry जो बुक हमने स्टार्ट की है, इसके चैप्टर parabola पर डिस्कशन करें और हम इसकी exercises के क्वेश्चंस कर रहे हैं। हम हर एक चैप्टर को ऐसे ही करते हैं, उसके सारे कंसेप्ट्स पहले पढ़ते हैं, फिर उसमें दिए गए एग्जाम्पल्स करते हैं उस कंसेप्ट पर बेस, ताकि उस कंसेप्ट को कंसोलिडेट कर लें। फिर उसके दिए गए exercises करते हैं ताकि सारे कंसेप्ट्स रिवाइज, रिविजिट और रिवाइज हो जाए। और आखिर में उस चैप्टर को कल्मिनेट करते हैं jee advanced में पूछे गए प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को सॉल्व करके। तो यकीनन तौर पर एक अच्छी मजबूत तैयारी आपकी हो रही है, बस आपको पूरे फोकस के साथ इन लेक्चर्स को देखना है, अच्छे से चीज़ें नोट डाउन करनी है, रिवाइज करते रहना है कंसेप्ट्स को और यकीनन तौर पर क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए। यही एकमात्र तरीका है इन कंसेप्ट्स को अच्छे से बिल्ड करने का। तो आज के क्वेश्चंस में क्या हमारे लिए अनफोल्ड होता है, आज अगर मैं देखूँ तो मुझे मिल रहे हैं मैट्रिक्स मैच टाइप क्वेश्चंस, जहां पर आपको ऑफ कोर्स चार क्वेश्चंस एक साथ आते हैं। इन पर बेस्ड आपको यहाँ पर चीज़ें निकालनी होती हैं और matrix match type based questions solve करने होते हैं। अगर मैं क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करूँ तो हम पहले ही क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे। क्या लिखकर वो दे रहा है आपको पहले क्वेश्चन में, ध्यान से देखिए। बड़ी ही बेसिक सी बात है सर, अगर आप ध्यान से देखें तो tangents are drawn from point two comma three, so there is a point two comma three, आपके एक एक्सटर्नल पॉइंट है जिससे आपने इस parabola पर टेंजेंट ड्रॉ की है, है ना। फिर वो पूछ रहा है पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या होंगे, मतलब जब आपने इस पॉइंट से टेंजेंट्स ड्रॉ की हैं किस पर, इस parabola पर, तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या होंगे। एनीवन हैविंग एनी थॉट्स, कैसे करेंगे, क्या सोचेंगे, आप कमेंट में लिखकर मुझे बता सकते हैं क्या थॉट, क्या आइडिया होगा, क्योंकि इसकी प्रॉपर प्रोसेस, इसकी प्रॉपर मैकेनिज्म आपको समझाई गई है अगर आपको याद आ रहा है तो। और मेरी गुजारिश यही है, when I you know move aside, जब आपको ये पूरा क्वेश्चन विजिबल होता है तब आप स्क्रीन पॉज करें और इन क्वेश्चंस को ट्राई करें। ये एक अच्छा तरीका है इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने का। तो देखो, अगर मैं सीधा सीधा थॉट लेकर आता हूं तो मेरे पास क्या दिया हुआ है सर, एक एक्सटर्नल पॉइंट है कौन सा, टू कॉमा थ्री, इस पॉइंट से आपने टेंजेंट्स ड्रॉ किए। एक छोटी सी बात का आप जवाब दीजिए, जब आपके पास सर मान लो एक parabola होता है, है ना, ये कौन सा parabola है आपका, y square is equals to four x. बहुत बढ़िया। If this is the parabola y square is equals to four x, और यहाँ पर इस पॉइंट से आपने लेट्स से इस parabola पर टेंजेंट ड्रॉ किए, एक टेंजेंट ये रहा और एक टेंजेंट ये रहा। Now they are interested in asking कि ये जो दो पॉइंट्स आपने बनाए हैं जहां पर एक कॉन्टैक्ट हो रहा है, ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या होंगे, ये ये वो जानना चाह रहा है। एनीवन हैविंग एनी थॉट्स, क्या तरीका होगा, क्या अप्रोच होगी, एनीवन? मेरा मानना है बड़ी ही सिंपल सी बात कि सर ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं, आप पहले तो ये बताओ, बड़ी बेसिक सी बात कि क्या ये पेयर ऑफ टेंजेंट्स की इक्वेशन तक जाने से पहले आप ये सोच सकते हो कि हम स्लोप फॉर्म में या यू नो पैरामेट्रिक फॉर्म में टेंजेंट की इक्वेशन कैसे लिखते हैं। सर मुझे स्लोप फॉर्म थोड़ी बहुत याद आ रही है, जहां हम लिखते हैं parabola, ये स्टैंडर्ड parabola है आपका y square is four a x वाला, तो आप लिखते हो y is equals to m x plus a upon m. I hope आप ये भूले नहीं, याद आ रहा है। अच्छा, इसी कड़ी को थोड़ा और अगर मैं आगे बढ़ाऊं तो हमने ये भी सीखा है, प्लीज ध्यान से सुनिएगा कि सर अगर ये parabola की स्लोप जो आपने टेंजेंट बनाई है उसमें स्लोप में, और अगर इसकी पैरामीट्रिक फॉर्म जिस पॉइंट पर अगर आपने स्लोप टेंजेंट ड्रॉ की है, है ना, उनमें अगर आप रिलेशन निकालना चाहो तो आप कहते हो m जो होता है वो वन बाई टी होता है। ऐसा क्यों कर रहे हो सर? बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए, यूल रियलाइज ऐसा क्यों कर रहे हैं। आई होप आपको याद होगा कि अगर किसी पॉइंट पर आप टेंजेंट ड्रॉ करते हैं parabola आपका standard y square is equal to four a x में, जहां पर अगर उस टेंजेंट की स्लोप m है तो ये रही स्लोप फॉर्म, और यहाँ से अगर मुझे पैरामीट्रिक फॉर्म में जाना है तो हम स्लोप और पैरामीटर में रिलेशन जानते हैं, रेसिप्रोकल होते हैं एक दूसरे के। यानी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ भाई, बड़ी आसान सी बात कि अगर यहाँ से मुझे टेंजेंट की इक्वेशन को पैरामीट्रिक फॉर्म में लिखना है, जो कि एनी वे आपको याद रहना चाहिए, बट इन केस आप भूल जाए तो हम कैसे सोचेंगे भाई, m की value one by t replace किया तो ये कितना हो जाता है सर, ये होता है एक्स बाई टी, और ये कितना होता है m की value one by t replace किया तो टी ऊपर गया तो a t. And I hope you are very clearly able to observe कि सर अगर पूरे एक्सप्रेशन को टी से मल्टीप्लाई किया तो this is going to be t y is equals to x plus a t square. Do you all agree with this? Now the only point I am trying to make you understand is sir आपको क्यों ये बात समझ नहीं आ रही है कि सर आपकी ये जो टेंजेंट की इक्वेशन है ये टेक्निकली अगर मान लीजिए इस टेंजेंट की इक्वेशन है तो क्लियरली ये टेंजेंट टू कॉमा थ्री से पास हो रही है। याद आ रहा है आपको वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर हमने सीखा है। तो सर क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ कि ये जो इक्वेशन है ये टू कॉमा थ्री को सेटिस्फाई करेगा? बिल्कुल करेगा। तो अगर मैं यहाँ पर टू कॉमा थ्री सेटिस्फाई करवाता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, ध्यान से देखिए सर x की जगह टू और y की जगह थ्री रखते हैं, तो ध्यान से देखो y की जगह थ्री रखा तो कितना हो जाता है थ्री टी, है ना। X की जगह टू रखा तो ध्यान से देखिएगा, क्या मैं टी वाई यानी थ्री टी को उस तरफ शिफ्ट कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ। तो वहां से शुरू करेंगे ए टी स्क्वायर। क्या आप मुझे बता सकते हो अगर इसे मैं थोड़ा सा ठीक से लिखना चाहूँ तो four into one into x लिख सकता हूँ क्या? ऐसा क्यों? क्योंकि मुझे ए की वैल्यू वन दिख रही है। आई होप आप सब एग्री करते हो। तो ए टी स्क्वायर मतलब क्या, वन इंटू टी स्क्वायर। तो आपको सर सबसे पहले तो टी स्क्वायर दिखना तय है।
उसके बाद आपको x दिखेगा और x की जगह मैं क्या रखूंगा, 2, तो आपको प्लस टू दिखना भी तय है। और आपने क्या किया, ध्यान से सुनिएगा, प्लस टू को मैं थोड़ा इधर लिख दूंगा, दो सेकंड बस मुझे आप दीजिए। ये थ्री टी और टू को मैं लिखने वाला हूँ। अगर ये टी वाई यानी थ्री टी को इधर शिफ्ट किया तो कितना हो जाएगा, ये हो जाने वाला है माइनस थ्री टी। और ऑफकोर्स एक और जो एक्सप्रेशन आपको मिलेगा वो क्या मिलेगा, ऑफकोर्स एक्स की जगह कितना, two. So this is going to be the equation. Sir यहां से अगर मैं सॉल्व करूं तो ये तो मुझे क्वाड्रेटिक मिल रही है, बिल्कुल। और अगर इस क्वाड्रेटिक को सॉल्व करेंगे तो टी की दो वैल्यूज मिल जाने वाली हैं। देखो भाई ध्यान से, अगर मैं इसे सॉल्व करता हूं तो ये कितना दिखेगा, t square minus two t minus t plus two is equals to zero. I hope you all can see this very clearly. एक factor is going to be t minus two, और सर अगर आप यहाँ भी टी माइनस टू बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ से माइनस वन कॉमन लेंगे, so this is going to be t minus one. Do you all agree with that? Sir यहाँ से क्लियरली मुझे दिख रही है टी की दो वैल्यूज कौन कौन, वन एंड टू। अगर मुझे टी की दो वैल्यूज मिल रही हैं वन एंड टू, तो I think sir अब तो चीज़ें आसान है। क्यों आसान है भाई? क्योंकि ये जो पॉइंट ऑफ कंटैक्ट होते हैं ये क्या होते हैं सर, ये आपके होते हैं A T one square comma two A T one, है ना। और अगर यहाँ पर मैं बात करूँ तो ए तो वन है, और यहाँ से जो टी वन और टी टू मिले वो क्या मिले, वन और टू। तो टी वन की वैल्यू अगर वन रिप्लेस किया तो वन वन, तो ये कितना हुआ भाई, वन, है ना। ये भी वन, ये भी वन, तो ये कितना हुआ, टू। तो एक पॉइंट तो आपको क्या मिलेगा, वन कॉमा टू। जो पॉइंट ऑफ कंटैक्ट आपको मिला है वो क्या मिलेगा, वन कॉमा टू। दूसरा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट ढूंढा तो टी की जगह क्या रखा, टू। तो ध्यान से देखना, वन इंटू टू स्क्वायर यानी कितना, फोर, तो कितना हो जाएगा भाई, four. I hope you all agree with that. Similarly ध्यान से देखो, one into two into two, that's clearly again कितना, फोर। तो सर आपके जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट्स आएंगे वो क्लियरली क्या क्या होंगे, I think मैंने सही लिखा है, टू जब रिप्लेस किया तो टू का स्क्वायर फोर और टू इंटू टू फोर। बहुत बढ़िया। आपके कोऑर्डिनेट्स क्या क्या आएंगे, one comma two and four comma four. और ऐसे क्या क्या पॉइंट्स मिलते हैं सर, वन कॉमा टू और फोर कॉमा फोर मुझे दोनों ही दिखाई दे रहे हैं। तो जो आपका ए ऑप्शन है, जो आपका ए क्वेश्चन है, उसके लिए कौन कौन से ऑप्शंस आप मार्क करेंगे, उसके लिए आप मार्क करेंगे Q and S. I hope कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई डाउट नहीं है। पहला क्वेश्चन, पहला पार्ट बहुत ही क्लियरली आपको समझ आया। अब अगर यहाँ से मैं आगे बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, बी क्वेश्चन की तरफ, तो बी क्वेश्चन में क्या लिख रहा है वो सर, बड़ी आसान सी बेसिक सी सिंपल सी चीज़ है, अगर आप ठीक से देखो तो वो कह रहे हैं from a point P on this circle, तो इस सर्कल पर एक पॉइंट है, ठीक है। The equation of the chord of contact, the chord of contact, I hope आप भूले नहीं हैं, y square is equal to four x. अगर मैं आपसे सीधी सीधी सी बात करूं, आप सारी बातें छोड़ो सर, अगर आपके पास एक parabola है जो कि वापस उन्होंने क्या बना कर दिया, y square is equal to four x. Let's assume एक पॉइंट है, एक पॉइंट है हम मान लेते हैं जो कि है एच कॉमा के, है ना। अब अगर मैं आपसे पूछूं एच कॉमा के पॉइंट से अगर आप कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बनाते हैं, I hope आप भूले नहीं हैं सारी बातें, तो आप क्या करेंगे सर, एच कॉमा के से एक टेंजेंट यहाँ बनाते हैं, आप सभी को याद आ रहा है। सिमिलरली आप एच कॉमा के से एक टेंजेंट यहाँ बनाते हो, अब हम ये देखते हैं कि इन दोनों ने कहा इस parabola को कनेक्ट किया, टच किया, और उन पॉइंट्स को हम क्या करवा देते हैं, मिला देते हैं। और जब मैं ऐसा देखता हूं तो मैं क्या कहता हूं सर, ये कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट आपकी होती है जिसकी इक्वेशन आप वापस देते हो t is equal to zero से, यानी इस parabola के लिए इस पॉइंट के रिस्पेक्ट में ये क्या हुई, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट। तो इसकी इक्वेशन मैं क्या लिखूंगा सर, आसान है, अगर आप सीधे सीधे सोचते हो तो आप क्या कहोगे, देखो भाई t is equal to zero मतलब y square gets replaced by y y one, तो कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा के वाई, है ना। फोर एक्स को इधर लेकर आए तो minus four x, I hope आप रियलाइज करते हो x को हम रिप्लेस करते हैं x plus x one by two, तो टू से फोर कैंसिल हुआ तो कितना बचा, ये माइनस टू आपका, और x की जगह आप रखेंगे x प्लस एक्स वन, सो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा sir x plus h is equal to zero. Sir आपके लॉजिक से ये आपकी क्या आ रही है, आपकी you know chord of contact की इक्वेशन, जो मेरे ख्याल से जो अगर मैं सिंप्लीफाइड वर्जन में लिखूं तो माइनस टू एक्स है ना प्लस के वाई और क्या minus two h is equal to zero. Do you all agree with this? But अगर मैं उनके ओपिनियन को देखूं तो उनका कहना है कि सर हमारे अकॉर्डिंग जो इक्वेशन आती है वो हो जाती है y is equal to two x minus two, मतलब y is equal to two times x minus two. I hope ये आपको समझ आ रहा है। उन्होंने क्या कहा, उनके अकॉर्डिंग जो आती है वो कितनी आती है, y is equal to two times x minus two. मुझे ऐसा ही लिख लेना चाहिए था इसे, बट एनीवे अगर मैं इसे सिंप्लीफाई करके लिखूं तो मेरा जो ओपिनियन होगा वो क्या कि टू एक्स को इधर लाए तो देखो सर यहाँ पर ये हो जा रहा है minus two x. I hope आपको ये बात समझ आ रही है, है ना। Y को एज इट इज रखा तो ये कितना हो जाता है प्लस वाई, और छोटा सा एक और आप काम करिए sir, two into minus two that's minus four, तो यहाँ पर क्या आ जाता है minus four is equal to zero. कोई परेशानी, कोई आपत्ति, कोई दिक्कत कहीं से कहीं तक कुछ है तो बताओ भाई। आई थिंक चीज़ें आसानी से आपको दिख रही हैं जो भी हमने लिखी हैं। अगर सर आप यहाँ से चीज़ें देख पा रहे हो तो उन्होंने आपकी लाइफ बहुत आसान कर दी है, क्योंकि आप ठीक से देखो अगर ये दोनों लाइन आपके अकॉर्डिंग ये है कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट, उनके अकॉर्डिंग ये है, तो क्या मैं ये कहूँ कि सर टेक्निकली, टेक्निकली अगर ये दोनों लाइन सेम लाइन को रिप्रेजेंट करती हैं तो इनके कोफिशिएंट्स के रेशियो और कांस्टेंट टर्म के रेशियो सेम होने चाहिए। मतलब क्या कहूँगा भाई, minus two upon minus two कितना, one is equal to k upon one. तो आई थिंक मुझे के की वैल्यू तो मिल ही गई है, आप सभी को दिख रहा है ना, ये के है, ये स्टार नहीं है ना, if in case if it might look like star. और क्लियरली सर अगर आप यहाँ से देखो तो ये कांस्टेंट टर्म्स है, तो minus two h upon minus four, तो उसे मैं लिख लूंगा कितना, two h upon four, negative से नेगेटिव कैंसिल, और अगर इसे थोड़ा और सिंप्लीफाई करें तो टू का फोर डबल, तो ये कितना हो जाता है एच अपॉन टू। तो सर बहुत ही बेसिक सा आइडिया अगर आपको लग रहा है तो देख लो भाई, एच की वैल्यू कितनी आ रही है सर, एच की वैल्यू टेक्निकली आ रही है कितनी, टू, और के की वैल्यू कितनी आ रही है वन। तो जो एच कॉमा के आपने निकाले वो कितने आए सर, वो आपके आते हैं टू कॉमा वन। लेकिन आप थोड़ा रुकिएगा, थोड़ा सा रुकिएगा, थोड़ा सा देखिएगा इसे। मेरा बस आपसे ये कहना है, आई होप हमने चीज़ें सही निकाली हैं। अगर मैं टू कॉमा वन यहाँ रख के देखता हूँ, थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ क्योंकि ऑप्शन में मुझे टू कॉमा वन नहीं दिख रहा है, माइनस टू कॉमा वन दिख रहा है, तो कुछ गड़बड़ तो हमने नहीं की। जैसे कि अगर मैं देखूँ है ना, तो कितना आ रहा है k y minus two x of course है ना, बिल्कुल सही बात, और माइनस टू एच। और उनके अकॉर्डिंग इक्वेशन क्या है? उनके अकॉर्डिंग इक्वेशन है y is equals to two x minus two, है ना। So y is equals to two x minus two, तो ये माइनस टू एक्स इधर आया, माइनस टू था ये। आई एम रियली सॉरी, मैंने एक छोटी सी गड़बड़ की है जो कि मुझे दिख रही है कि ये जब माइनस टू इधर आएगा तो प्लस फोर होगा। आई होप आप सब नोटिस कर पा रहे हो। मैं फिर से रिपीट करता हूँ। देखो two into minus two minus four होगा और माइनस फोर जब इस तरफ आएगा तो ये कितना होगा, प्लस फोर, है ना। छोटा सा एक एरर है। जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगी वो क्या होगी, h minus h upon two. I hope आप सब इस बात से सहमत हैं। तो जो h की वैल्यू आपको मिलेगी सर वो क्लियरली क्या होगी, minus two. Everyone agreeing with that. और इस बेसिस पे माइनस टू कॉमा वन को मुझे बस ये चेक कर लेना है क्या वो इस सर्कल पर लाई करता है। देखो भाई माइनस टू का स्क्वायर फोर, वन का square one, four plus one five. बेशक सर ये पॉइंट जो है ये सर्कल पर लाई करता है और ये यकीनन तौर पर इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है और इसलिए आपका कौन सा आंसर आप मार्क करेंगे, आर। तो आपका जो बी क्वेश्चन है उसके लिए जो आपका करेक्ट आंसर होगा that will be R. I hope यहाँ तक कोई कंफ्यूजन, डाउट या कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप क्वेश्चंस को आसानी से समझ पा रहे हैं। मूव करेंगे स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जहां पर आपका सी क्वेश्चन आपके सामने आता है। Anyone having any thoughts कि इसको कैसे अप्रोच किया जा सकता है? क्या आप क्वेश्चन समझ पा रहे हो? आई थिंक सर आसान सा क्वेश्चन है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। अगर मैं पूछूं तो क्या एक पी पॉइंट है फोर कॉमा माइनस फोर, बहुत बढ़िया। क्यू एक पॉइंट है जो हमें पता नहीं है किस पर, इस parabola पर y square is equal to four x, ठीक है सर। अगर मैं इस क्वेश्चन को देखूं तो मुझे क्या मिल रहा है सर, एक parabola दिया जा रहा है। We are again given a parabola जो कि क्या है, y square is equal to four x. अगर फिर वही बात मैं थोड़ा कंपेयर करूँ तो four into one into x, यानी इसमें ए की वैल्यू कितनी है, वन। यानी अगर इस पर एक रैंडम पॉइंट मैं मानूं तो मैं a t square comma two a t लूंगा, तो ए तो वन है, तो क्या हो जाएगा t square comma two a t यानी टू टी। कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। अच्छा, इस parabola पर मुझे कुछ पॉइंट्स दिए गए, मुझे एक पी पॉइंट दिया गया फोर कॉमा माइनस फोर, तो लेट्स से सर कहीं भी होगा, मैं यहाँ मान लेता हूँ पी पॉइंट क्या होगा सर, फोर कॉमा माइनस फोर। उसने क्यू पॉइंट दिया जिसके कोऑर्डिनेट्स नहीं बताए, तो क्या मैं इसे क्यू पॉइंट मान लूँ। और एक और बात उसने कही आपसे, क्या आपका जो ट्रायंगल पी ओ क्यू है, जहां पर ओ क्या है सर, ओ है आपका वर्टेक्स, जो ट्रायंगल पी ओ क्यू है उसका एरिया है सिक्स यूनिट्स। तो मान लेते हैं सर ये रहा आपका ओ जो कि क्लियरली क्या है, ओरिजिन, और इस ट्रायंगल का एरिया वो कहते हैं कितना है, ये जो ट्रायंगल आपका है पी ओ, ऐसा कुछ ड्रॉ करने की आपको ज़रूरत नहीं है एग्जाम में, मैं बस बना दे रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। ये जो ट्रायंगल है इसका एरिया दे से इज सिक्स, ठीक है सर। अब टोटली अप टू यू, या तो आप डिटर्मिनेंट्स वाली मेथड यूज़ करें या फिर आप स्टेयर वाली मेथड यूज़ करें, जैसा आपको ठीक लगे, है ना। हम दोनों तरीके यूज़ कर सकते हैं। मेरा कहना है अगर मैं स्टेयर मेथड यूज़ करूं तो क्या वो कहती है, याद करो स्टूडेंट्स, आप क्या करते हो, आप x one y one one use करते हो, है ना, जीरो जीरो वन। फिर आप यूज़ करते हो एक्स टू वाई टू और वन, तो ये कितना हो जाएगा फोर माइनस फोर और वन। फिर आप क्या यूज़ करते हो एक्स थ्री वाई थ्री और वन, तो ये हो जाएगा t square टू टी और ऑफकोर्स कितना वन। बस एक बात का इल्म रहे कि सर ये जो वैल्यू है यहाँ पर आप मॉड लगाना मत भूलिएगा, क्योंकि मुझे नहीं पता है पॉजिटिव या negative. In order to keep it positive I put a mod over here. तो ये यहाँ पर मैं एक मॉड लगा देता हूँ। आई होप ये बात आपको परेशान नहीं करती। इस दरमियान आप ये मत भूलिएगा कि आप यहाँ पर क्या लिखते हो, one by two, half of this determinant, x one y one one, x two y two two one और x three y three one. और ये जो एरिया है ये उन्होंने कितना दिया है आपको सिक्स। क्या ये एक्सप्रेशन आप सभी को समझ आया? बहुत डिफिकल्ट तो नहीं है। आई थिंक चीज़ें सिंपल सी हैं जो उन्होंने कही हैं ना, एरिया सिक्स ही दिया है। अब वो क्यू के कोऑर्डिनेट्स पूछने में इंटरेस्टेड है तो मुझे टी की वैल्यू निकालनी है, जो कि मुझे दिख रहा है क्वाड्रेटिक जैसा बनने वाला है। तो ट्राई करते हैं सर। सबसे पहला काम आपको ये दिख रहा है कि सर वन बाई टू को वहां शिफ्ट किया तो सिक्स इंटू टू कितना हुआ sir, this is going to be twelve. अब इस पार्ट को जरा मैं सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो सर डिटर्मिनेंट्स को लेकर ओपिनियन बड़ा सॉर्टेड है। मैं रो वन के अलोंग इसे एक्सपांड करूंगा तो इस जीरो जीरो की चिंता करने की जरूरत है नहीं, प्लस माइनस प्लस। तो अब इसके अलोंग एक्सपांड किया तो क्लियरली ये वाला कॉलम और ये रो छोड़ देंगे तो ये आपका प्रोडक्ट बचना है। तो क्लियरली टू टी इंटू फोर कितना एट टी है ना। तो क्या दिख रहा है सर, ये आपको पहले तो देगा क्या एट टी, बहुत कंफ्यूजन तो नहीं है। फिर आप नेगेटिव साइन लगाते हैं और इनका प्रोडक्ट लेते हैं जो कि होगा माइनस फोर टी स्क्वायर है ना। तो minus of minus four t square is going to be कितना four t square, which is clearly equal to what, which is clearly equal to twelve. अगर ये ट्वेल्व के इक्वल है तो क्या मैं ट्वेल्व को इधर ला सकता हूँ और लिख सकता हूँ कितना minus twelve is equal to zero. Everyone agreeing with this? ये पार्ट में तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। बस सर आपने एक गड़बड़ कर दी। गड़बड़ क्या कर दी, इस दौरान आप भूल गए कि आपने यहाँ मॉड ले रखा था, और अगर आपने यहाँ मॉड ले रखा था तो आपको सिर्फ ट्वेल्व नहीं लिखना, उसे प्लस माइनस ट्वेल्व की तरह ट्रीट करना है। तो एक छोटा सा करेक्शन जरूर आप करेंगे कि अभी ट्वेल्व को इधर ही रखिए, मान लो माना कि ट्वेल्व यहीं रखा हमने, लेकिन अगर मैंने यहाँ से मॉड हटाया तो मुझे यहाँ पर प्लस माइनस ट्वेल्व लिखना होगा। इसे थोड़ा और सिंप्लीफाई किया सर, फोर से कैंसिल आउट होता दिख रहा है तो फोर का वन टाइम्स तो ये कितना टी स्क्वायर, फोर का टू टाइम्स तो ये कितना प्लस टू टी, और ये प्लस माइनस इधर आया तो माइनस प्लस हो जाएगा, जिसे मैं प्लस माइनस ही लिख लेता हूँ, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। कितना हो जाएगा फोर का थ्री टाइम्स। क्या इस बात से सब स्टूडेंट्स एग्री करते हैं? सर एक बार प्लस साइन ले लेते हैं, एक बार नेगेटिव साइन। जब प्लस साइन लिया तो कितना होगा sir, two t square plus two t plus three is equals to zero. एक बार हम ये क्वाड्रेटिक सॉल्व करेंगे और एक बार हम क्या सॉल्व करेंगे नेगेटिव साइन के साथ, तो वो कितना हो जाएगा t square plus two t minus three is equals to zero. इसे अगर मैंने सॉल्व करने की कोशिश की तो क्या दिख रहा है भाई, सर ये दिख रहा है टी स्क्वायर। अब मुझे प्रोडक्ट चाहिए माइनस थ्री, सम चाहिए प्लस टू। शैल आई से सर ये आपको देगा कौन, ये आपको देगा plus three t minus t, है ना। आई होप आप सब इस बात से सहमत हैं। अगर यहाँ से सॉल्व किया तो आपको टी प्लस थ्री एक फैक्टर बनता हुआ दिखेगा, और यहाँ से आपने t कॉमन लिया, t प्लस थ्री बनाने के लिए यहाँ से माइनस वन कॉमन लेंगे तो हो जाएगा t minus one is equal to zero. यहाँ से मुझे t की जो दो वैल्यूज मिल रही है वो क्या मिल रही है, वन कॉमा थ्री। यहाँ से मैं क्लियरली q के कोऑर्डिनेट्स निकाल सकता हूँ। ज़रा इसे भी सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं। मुझे प्रोडक्ट चाहिए थ्री और सम चाहिए टू। आई थिंक मुश्किल हो रहा है क्योंकि अगर थ्री और वन भी लिया तो प्रोडक्ट माइनस थ्री बनेगा। ऐसे सोच के देखो, अगर मैं इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालता हूँ तो बी स्क्वायर है ना, तो बी स्क्वायर कितना, four minus four A C, so four into three कितना, ट्वेल्व। सर ये आ रहा है नेगेटिव, मतलब इस केस में इसके कोई भी रियल रूट्स एग्जिस्ट नहीं करते हैं। तो आपके टी की वैल्यू क्या क्या आती है, वन कॉमा थ्री। जब टी की वैल्यू वन कॉमा थ्री आती है, जब टी की वैल्यू वन कॉमा थ्री आती है तो क्यू के कोऑर्डिनेट्स आप क्या कहेंगे, जब वन आपने रखा तो ये हो जाता है कितना, वन कॉमा टू। कोई कंफ्यूजन तो नहीं है भाई, क्या ये पॉइंट आप सभी को समझ आया? और अगर आप थ्री रखते हैं तो थ्री वाले केस में कितना आएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन और थ्री इंटू टू कितना, सिक्स। तो सर वन कॉमा टू और नाइन कॉमा सिक्स, फिर से कुछ गड़बड़ किया हमने, कोई परेशानी तो नहीं है भाई, क्योंकि मुझे लग रहा है क्यों मैं ऐसी गलती कर रहा हूँ। ये कितना होगा भाई, ये माइनस थ्री होगा, I am really sorry for that. और अगर ये माइनस थ्री होगा तो यहाँ माइनस थ्री रखने पर ये नाइन कॉमा माइनस सिक्स होगा, है ना। ऐसे सिली एरर्स आप मत करिएगा, आप इन्हें अवॉइड करिए। तो आपके पास दो सोल्यूशन आए इस बार, कौन कौन से, वन कॉमा टू और नाइन कॉमा माइनस सिक्स, जो कि क्लियरली आपके पी और क्यू होंगे। तो सी के लिए आप क्या मार्क करेंगे, सी के लिए जो आप मार्क करेंगे वो होंगे आपके पी एंड क्यू। कोई डाउट, कोई परेशानी? क्या इतना पार्ट बहुत ही प्रॉपर मैनर में आप सभी को समझ आया? यहाँ से अगर मैं मूव करता हूँ नेक्स्ट पार्ट की तरफ तो here comes आपका डी वाला पार्ट। क्या लिखा है एक बार पढ़िए इसे। वो आपसे पूछ रहा है दो तीन चीज़ें जिनके बारे में आप सीधे सीधे सोच सकते हो, मतलब पूछ तो एक ही चीज़ रहा है बट ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। वो बोल रहा है common chord of this circle and this parabola will pass through points. तो इन दोनों कर्व की है ना, आपका एक सर्कल है और एक parabola है। अगर मैं सर्कल देखूं तो एक बेसिक सा सर्कल है जिसको सेंटर्ड पर आप, सॉरी ओरिजिन पर सेंटर्ड है, सेंटर्ड पर ओरिजिन है नहीं, है ना, और इसकी रेडियस है अंडर रूट फाइव। और आपका parabola अगर आप देखें तो बहुत बेसिक सा parabola है और ये क्लियरली मुझे दिख रहा है जीरो कॉमा जीरो से पास होता है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। अगर मैं थोड़ा सा एक हल्का सा आइडिया देने की आपको कोशिश करूं तो कुछ ऐसा आपको दिखेगा। प्लीज़ इस बात को समझने की कोशिश करना। देखो आपके पास ऑफकोर्स एक तो क्या होगा, ये रहा लेट्स से वाई एक्सिस है ना, और ये रहा मान लो आपका क्या एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस हो गए। और यकीनन तौर पर आपको क्या दिख रहा है सर, एक सर्कल है इसमें, है ना। अगर एक सर्कल है इसमें तो सर्कल ये रहा, बहुत बढ़िया। अब आपको इसमें एक parabola दिख रहा है जो कि parabola कुछ ऐसा सा होगा, है ना। I am not saying exactly ऐसा होगा, पर वो कुछ ऐसा सा होगा, बस ऐसे ही बना दे रहा हूँ, है ना। तो अब अगर वो कॉमन कॉर्ड की इक्वेशन पूछ रहा है, वो आपसे क्या पूछ रहा है, कॉमन कॉर्ड की इक्वेशन। कॉमन कॉर्ड मतलब क्या, कॉमन कॉर्ड मतलब जहां पर इन दोनों कर्व्स ने एक दूसरे को इंटरसेक्ट किया, मतलब एक तो यहां पर और एक यहां पर, तो इन दोनों ने जहां इंटरसेक्ट किया उन दोनों पॉइंट से पास होने वाली जो स्ट्रेट लाइन होगी उस लाइन की वो इक्वेशन पूछने में आपसे इंटरेस्टेड है। क्या ये क्वेश्चन आप सभी को समझ आया? आई थिंक बड़ा बेसिक सा सिंपल सा क्वेश्चन है। अब सुनिएगा जरा ध्यान से, मैं कैसे इस क्वेश्चन को सोचूंगा इस पर बात करते हैं।
अगर मैं सीधी सीधी सी बात ये जानता हूं कि सर ये जो सारे पॉइंट्स हैं, ये जो सारे पॉइंट्स हैं, ये पॉइंट्स जो होंगे वो उस कॉर्ड पर लाई करेंगे, वही पूछ रहा ना, will pass through which point. तो शैल आई से मैं इन पॉइंट्स में से अगर कुछ पॉइंट्स को ऐसे चेक कर लूँ, कैसे चेक कर लूँ सर? इन सारे पॉइंट्स में से कुछ पॉइंट्स को ऐसे चेक कर लूँ कि क्या वो इन कर्व पर लाई करते हैं, तो शायद मैं कुछ चीज़ें ढूंढ पाऊँ। तो मेरा पहला थॉट तो बड़ा बेसिक सा, पूरा सॉल्व करने से पहले मैं इन पॉइंट्स को इन कर्व पर प्लॉट करके देख रहा हूँ क्या वो सेटिस्फाई करते हैं। जैसे नाइन कॉमा माइनस सिक्स रखा, सर बहुत दूर चला जाएगा, फाइव नहीं आएगा। One comma two, I hope आपको दिख रहा है सेटिस्फाई हो रहा है। Minus two comma one satisfy हो रहा है, फोर कॉमा फोर इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो Q और R ऐसे पॉइंट्स थे जिन्होंने सर्कल को सेटिस्फाई किया। मैं Q और R को देखता हूं क्या वो इसको भी सेटिस्फाई करते हैं, ध्यान से देखना। Q क्या है, वन कॉमा टू, तो यहाँ रखा वन वन, तो कितना हो जाएगा five plus seven twelve, six into two twelve, तो सर वन कॉमा टू तो पास सेटिस्फाई कर रहा है। माइनस टू कॉमा वन, बहुत ध्यान से नोटिस करिएगा जो मैं कहना चाह रहा हूँ। माइनस टू कॉमा वन रखा तो माइनस टू यहाँ रखा, ध्यान से देखो, तो माइनस टू का square four, five into four twenty, और ये रखा टू तो ये minus fourteen, twenty minus fourteen कितना सिक्स, और ये सिक्स इंटू वन तो ये भी कितना सिक्स। तो क्लियरली सर आपके Q और R सेटिस्फाई कर रहे हैं। मेरा बस आपसे ये कहना है वन कॉमा टू और माइनस टू कॉमा वन अगर इसे सेटिस्फाई कर रहे हैं तो शलाई से मतलब यहाँ नहीं बन रहा होगा वो वैसा, बस मैंने एक रैंडम सा थॉट लिया था। तो एक पॉइंट ये हो जाएगा आपका, मैंने बस ऐसे ही बना दिया, ऐसे ऐसा मान मत लेना कि सर सेकंड क्वाड्रेंट में आपके वन कॉमा टू कैसे आ गए, बस मैं बात आपसे कहना चाह रहा हूँ। और ये क्या हो जाएगा आपका ऑफकोर्स माइनस टू कॉमा वन। मैंने बस ऐसे ही रैंडमली दो पॉइंट बना लिए, इनका इस कर्व से कोई लेना देना नहीं है। इनकेस अगर आपको ये कंफ्यूज करता है तो मैं सबसे पहले तो ये चीज़ें डिलीट कर देता हूँ ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। बस मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि ऐसा ऑफकोर्स आपके दो पॉइंट्स मिलेंगे। क्या बात आपको समझ आ रही है? तो ये जो दो पॉइंट्स हैं वो इस सर्कल और इस parabola को सेटिस्फाई कर रहे हैं, मतलब कहना है इसे ज़्यादा मेहनत किए बिना यकीनन तौर पर सर अगर ऐसा नहीं दिख रहा होता तो क्या करते, अगर ऑप्शन सेटिस्फाई नहीं कर रहे होते तो, तो मैं कहता आप इन दोनों कर्व को सॉल्व कर लेते हैं। कैसे, ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या दिख रहा है, x square plus y square is equal to five, है ना। मैं अगर ऐसे नहीं सोच पाता, एक शॉर्टकट था ये जो मुझे ऑप्शंस को देख के क्लिक कर गया, लेकिन अगर नहीं दिखता तो x square plus y square is equal to five एक इक्वेशन है। दूसरी इक्वेशन क्या है सर, दूसरी इक्वेशन है five x square plus seven x is equal to what, five x square plus seven x is equal to six y. अब मैं क्या करता, बड़ा बेसिक सा थॉट ये होता सर, या तो y की वैल्यू यहाँ से निकाल के रिप्लेस कर देता है यहाँ पर, या फिर x की वैल्यू यहाँ से निकाल कर रिप्लेस कर देता, जो भी आपको ठीक लगता। और जब आप रिप्लेस करते तो आपकी x या y में इक्वेशन बन रही होती और उसे आप सॉल्व कर रहे होते, जिससे भी फाइनली आपके यही पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ रहे होते। आई होप ये दोनों बातें आपको समझ आ रही हैं, दोनों तरीके क्लियर है। और उस बेसिस पे हमने क्या देखा, Q और R दोनों सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो आपकी जो कॉर्ड की इक्वेशन आएगी, जो कॉर्ड की इक्वेशन आएगी वो इन दोनों पॉइंट को मिलाने वाली लाइन की इक्वेशन होगी जो कि Q और R से पास होगी। और हम देख चुके हैं कि ये चार ही तो ऑप्शंस थे, ये चार ही तो ऑप्शंस थे और ये चार ऑप्शंस क्लियरली आपके इन दोनों लाइंस को मिलाने वाली लाइन को सेटिस्फाई कर रहे हैं यहाँ पर। अगर इन केस आपको फिर भी कंफ्यूजन है कि सर हो सकता है पी और एस सेटिस्फाई करे, तो आप क्या करिएगा, आप एक बेसिक सा काम करिए, सुनिए ध्यान से, आप एक छोटा सा काम ये करिए कि आप क्यू और आर को मिलाने वाली स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन बनाइए, उसमें ये और ये पास करके देख लीजिए और आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा, तो और आप अश्योर्ड रहेंगे। क्या ये पूरी प्रोसेस आपको समझ आई? इस तरीके से हम इस पूरे क्वेश्चन को अप्रोच करेंगे, इस पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और इसके सारे आंसर्स इस तरीके से निकालेंगे। मेरा यकीन है आपने जब सॉल्व किया तो आपके भी यही आंसर्स आए, आपने भी इसे ऐसे ही सोचा और आपने भी इसके सारे आंसर्स ऐसे ही वर्कआउट किए। कोई डाउट, कोई क्वेरी, कोई कंफ्यूजन भाई? चलो, अगर चीज़ें यहाँ तक क्लियर है, हर एक पार्ट, हर एक चीज़ अच्छे से समझ आई, तो ये था आज का आपका पहला मैट्रिक्स मैच टाइप क्वेश्चन। ऐसे और भी हम क्वेश्चंस करेंगे, फिर हम शिफ्ट करेंगे न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चंस पर और फिर हम parabola चैप्टर से पूछे गए जे डबल ई एडवांस्ड के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि देखो ये एग्जाम एक आसान एग्जाम है। यकीनन तौर पर तब जब आपने चैप्टर के सारे कंसेप्ट्स को अच्छे से पढ़ा है, अच्छे से समझा है और अच्छे से सीखा है। यही हम एक्सप्लोर करेंगे और ये सब कुछ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम करेंगे, क्योंकि ये जो पैकेज हम आपके लिए सॉल्व करवा रहे हैं cengage maths, ये ना सिर्फ आपके इलेवेंथ ट्वेल्थ मैथमेटिक्स के बेसिक्स को कवर करवाता है थरली, बल्कि आपको जे डबल ई मेंस के through, IIT-JEE mains के थ्रू ले जाते हुए आपको जे डबल ई एडवांस लेवल तक की एक अच्छी तैयारी करवाता है। हम हर कंसेप्ट, हर चैप्टर को बहुत मजबूती से पढ़ते हैं, उसके दिए गए एग्जाम्पल्स के थ्रू उसे और कंसोलिडेट करते हैं, फिर ऑफकोर्स हम exercises करते हैं और उसके बाद फाइनली हम आते हैं किस पर भाई, आपके जे डबल ई एडवांस्ड के पी वाई क्यूज़ पर। और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपसे कोई सब्सक्रिप्शन खरीदने को नहीं कहा जाता, कोई ट्रायल वर्जन या पेड वर्जन जैसा कंसेप्ट इंट्रोड्यूस नहीं किया जाता। हम 100% free of cost quality online education deliver करते हैं। आप हमारे नोट्स, ई बुक्स और पीडीएफ्स के लिए भी टीम से कांटेक्ट कर ही सकते हैं। गेट नोट्स आपको एक लिंक दिखाई देगा इन वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ क्लिक करके। इसके अलावा भी कोई और परेशानी हो तो निश्चिंत होकर लिखेगा कमेंट में, हम ज़रूर रिजॉल्व करेंगे। तो I think आज के लिए इतना काफ़ी है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। ख्याल रखिए अपना। We are culminating this year students. Thank you so much.